कि अज़िए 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 करने वाले हैं डॉट ओएस के एंड्रोड 11 वर्जन को तो सबसे पहले मैं आपको दे देता हूं लिए आपको सिर्फ रूम चाहिए और करनल चाहिए है तो दोस्तों उसको आपको इन दौनों फाइल्स की आपको जरूवत होगी इस रूम को फलेश करने के लिए तो वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं चैनल को कर दीजे लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो दोस्तों होगी शुरूआत करते हम बूट एनिमिनेशन से तो बूट एनिमिनेशन में आपको एंडर 10 और एंड्रोइड 11 में कोई डिफ्रेंस देखने को नहीं मिलने वाला है हला कि यहां एंड्रोइड 11 में बूट एनिमिनेशन का टाइम मुझे पिछली वाले डॉट ओस मतलब एं को शो होनी वाला है दोस्तों इस रोम में सबसे चीजी लगी को कुईक सेटिंग्स में एसेंट कलर जो है वो एंड्रोइड 12 जैसे ही डाले गए जिसे जो इस रोम को एंड्रोइड 12 जैसा लुक प्रोवाइड करते हैं काफी अच्छी लगी मुझे रूम रोम यह मेरा परस अगर आप कस्टमाइजेशन लवर हैं तो आप रोम को रख सकते हैं तो दोस्तों शुरूआत करते हैं जी एम से तो दोस्तों इसमें जी जो गो है वह पहले से प्रींस्टार्ण लाता है और इस रोम में अगर हम देखे ध्यान से तो हमारा जो रियर कैमरा है वो काफी अच इशू है वो देखने को मिलेगा और मुझे लगता नहीं कि यह जो इशू है वो कभी भी जाने वाला है क्योंकि ओम नी सेंसर के साथ यह इशू तो रहेगा ही रहेगा सो दोस्तो अगर आप चाहो तो अगर जीकेम यूज कर सकते हो जैसे डाइस जीकेम 4.5 और जीकेम 8.1 जैसे वर्जन को यूज कर सकते हो अगर आप लगी हो रहे तो आपके यह फोन में जरूर वर्क करेंगी दोस्तो घबडाना नहीं मैं आपके लिए जल्द से जल्द कोई ऐसे जीकेम का वर्जन लेकर आओंगा जो सारे मेरे भाई लोग है ना उन लोगों के फून में काम करेगा तो दोस्तो अभी हम होम स्क्रीन की बात कर रहे हैं मैंने कोई जी एप्स को जो फ्लेम जी एप्स जो की रिकमेंडिड है इस रोम के साथ वह भी मैंने फ्लेश नहीं किया तो हमारी जो स्टॉक एप हैं वही हमें शोओंगी टोटल नाइन एप्स यहां पर शो हो रही है और तो सारी ट्रेडिशनल एप सी यहां पर शोओ हो रही है हमारी तो दोस्तों अभी चलते हैं हम इसके सेटिंग्स की तरफ तो सेटिंग्स में यार काफी ज्यादा मतलब नया लोक यहां प्रोवाइड किया गया नए फॉन्स हैं नए आइकंस हैं यह आइकंस मतलब प्रीवि अगर देखा जाए तो यहां टाइल्स वर्क थोड़ा सा देखनी को मिल जाता है जहां पर डॉट ओएस का वीव 5.1.2 वर्जन हम ने जो है अभी इंस्टॉल किया है मेरा जो फोन है वो 32GB वेरियेंट है जिसमें 24GB में occupy कर चुका है और डिवाइस नेम यहां देखिए आप रेड्मी नोट 4 आपको शोग नहीं होगा यहां पर टैनोर्जी डिवाइस ही शोगा क्योंकि यह रोम टैनोर्जी डिवाइस लिए ही बनी है तो दोस्तों यह फुर्शी की बात है चल्दी से इसी बात पर आप चैनल को कर दिए लाइक अभी बात करते हैं हम हमारे फोन की स सिक्यूर्टी पर इस रोम में काफी जादा फोकस किया है यहां पर आपको स्वाइप पैटन पिन और पासवर्ड तो आप सोच रहोंगे यह तो हमें सारी जो में प्रोवाइड किये गया है तो दोस्ति यहां पर कुछ नया है यहां पर जो आपको फिंगरप्रिंट है वो बुल्कुल स्टॉक वाली स्पीड से मैच करके दिया हुआ है अब भी मैं आपके सामने एक चोटा सा टेस्ट करता हूं आप खुद देख लीजिए कि कितना फास्ट है यह फिंगरप्रिंट तो इससे सेट अप करते हम सबसे पहले तो हमारा जो फिंगरप्रिंट है वो हो चुका है सेट अब भी मैं आपके सामने इस शो करने वाला हूं कि यह फिंगरप्रिंट कितना फास्ट जो है वो वर्क करता है तो हमने किया इस स्क्रीन को पावर आफ और टैप करते ही हमारी जो स्क्रीन हो गई वह अनलॉक एक तो आप देख सकते हो फिंगरप्रिंट काफी ज्यादा फास्ट वर्क कर रहा है एक पर साइड भी वह आपको प्रोवाइड कर दूं तो हो जाओ खुश दोस्तों तो मुझे लगता है कि आप खुश होंगे क्योंकि यहां पर हमें फेस अनलॉक भी देखने को मिलने वाला ह एंगे और यह व Jim व्हा है सीक्योर्टी में बैटरी में ए्ट सेंटिब बैटरी जैसा एकी यूसफुल कि फीचर आपको प्रोवाइड किया घर जो आपकी बैटरी ब्रैन होने से बचाता है काफी ज़्यादा तो दोस्तों इसके बाद हम आते हैं होम स्क्रीन पर होम स्क्रीन पर आप सुरी में होम स्क्रीन पर गया इसके बाद हम चलते हैं हमारे कि कस्टुमाईशन जो कि इसके कोर फीचर्स शो करेगा तो दोस्तों यहां डिस्प्लेइब में एक बाव देख लेते डिस्प्लेइब में स्टाइल्स और वाल पेपर जो हैं आपको काफी जादा प्रोवाइड किये गए काफी जारे ग्रेड ऑप्शन है इसमें पूर वाइ आइकन साइज हो जाएंगे तो आप अपने कॉर्डिंग इने सेट करना दोस्तों कॉर कस्टमाईशन की बात करें तो यहां काफी सारा कस्टमाईशन जो है इस रोम भर भर के दिया गया है तो अगर इसमें देखें तो आपको यहां टाइल से वर थोड़ा देखने को मिल ज चलते हैं क्विक सेटिंग्स में तो क्विक सेटिंग्स में आपको MIUI पैनल देखने कुछ मिलता है डेफॉल्ट यहां पर और कॉलम को सेट कर सकते हो लॉक स्क्रीन एप लॉक भी यहां प्रोवाइड किया गया है काफी जाधा सेक्योर्टी पर फोकस किया है जैसे कि मैंने आपको बताया मॉनिट इंजन देखने को मिलता है अगर आप डिफॉल्ट यह ओन रहेगा पर अगर आप चाहो कलर एसेंट कलर चेंज करना तो आप यहां से कर सकते हो आपको इसके लिए मॉनिट इंजन को आफ करना होगा तो दोस्तों अभी हम चलते हैं यहां इसकी क्लॉक पर क्लॉक के काफी जादा यह वेरियंट दिये हैं इवन दोस्तों यह काफी जादा इंपॉर्टेंट फीचर लगा मुझे कि हर कोई एक सी लॉक स्क्रीन पसंद नहीं करता हर किसी को एक नया लोग चाहिए होता है तो उ यहां पर मतलब काफी सारे क्लॉक ऑप्शन है बस वॉल्यूम बटन से रिलेटेड आपको यहां काफी सारे कस्टमाईजिशन देखने को मिले वाले हैं और अगर हम बात करें यहां पर गैस्टर्स की तो त्री बटन गैस्टर टू बटन ने बाप पिल जैसे काफी सारे ऑप्शन यहां प्रोवाइड किये गए इस रोम में दोस्तों तो कस्टमाईजिशन को लेकि तो इस रोम को एक ग्रेड मिलना चाहिए ऐग सले के तो की सो दोस्तों और देख लेते को इक सतनी तो आप कहेंगे क्याने कुछिव सेटाइटिंग कीूट्रes रोम कने पिछुली वीडियो में आकर मैंझाट करूँ तो मैंने क्या है पर इसमरा वारक्ष नहीं और इस सॉन ow कर नहीं उता और वाद हमारा फ्लेश्लाइट यहां वार्प। लिसनर है तो यह आप आप लिए बहुत माइने रखती है और यह दौन होगी एप आपको इस बिल्ड में देखने को नहीं मिलने वाली तो दोस्तों नेक्स बिल्ड का इंतजार कीज़े मुझे भरोजा है कि नेक्स बिल्ड में यह चीजें भी इसमें एड़ कर दी जाएंगी दोस्तों मैं आपको बता दूं ऐसी कई सारी जो रोम हैं बहुत डिवलप्मेंट में हैं और चल्द ही आपके सामने आएंगी जो कि स्पेशलिट एनोर्जी लिए बनी होंगी तो हम मान के चल सकते हैं कि आपको वहां पर बक्स बहुत कम देखने को मिलेंगी तो दोस्तों यह रोम मैं आपको वॉल्यूम पैनल के भी थ्री और फॉर टाइप देखने को मिल जाएंगी जिसमें आपको मियूए पैनल है टाइल वर्क भी आपको देखने को मिल जाएगा अभी मैं रोम को पावर आफ कर रहा हूं आपको मैं जी एप्स फ्लेश करके दिखाऊंगा त तो दोस्तों अगर आप नए है चैनल पर तो प्रीविएस वीडियो देखकर आप देख सकते हूं और आपको पता चल जाएगा कि कैसे रोम और इन सब चीजों को फ्लेश करना है और हमारे जो पुराने एक्स्टर नहीं बंदने हैं और लोगों को तो पता ही है तो दोस्तों अपने फोन में मैं जाके सबसे पहले फ्लेंग आपको दिखा देता हूं मैंने जो है वह स्टॉक वाला वर्जन डाउनलोड किया हूँ है तो उसी को मैं फ्लेश करने जा रहा हूं जो कि टूफिप्टी एमबी के कुछ कुछ यह है कि इसके बाद फ्लेशिंग में लेगा कुछ समय तो इसको हम समय दे देते हैं और दोस्तों मैं वीडियो को थोड़ा शॉर्ट कर रहा हूं जैसे आपको जो कीमती समय है वह बच जाए और आप इस वीडियो के जो में सोर्स है इस वीडियो का निचोड जो है वह आपको मिल जाए तो दोस्तों अगर आप कस्टमाइजिशन लवा रहे हैं तो इस वीडियो को आप बुल्कुल देखो और इस रोम को भी फ्लेश करो क्योंकि यह ठर्ड रोम होने वाली है जो टैन और जी पर कम बग्स के साथ फ्लेश होगी और अच्छे ज़क वर्क करेगी जी के मोडियूल की उपर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा तो दोस्तों चैनल को लाइक शियर सब्सक्राइब करना ना भूले हमारे जो जी एप्स हैं वो फ्लेश हो गए होम स्क्रीन की तरफ हम आ इसके बाद हम देखते हैं तो यह हमें कैल्कुलेटर कैलेंडर और क्लॉक तो दोस्तों याद रखिएगा कि आपको जो जी एप्स हैं वो लेटेस्ट वर्जन की ही फ्लेश करनी हैं पुराना वर्जन फ्लेश मत किजिएगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में